युवाओं के सरोकारों का दर्पण नए विचारों का दर्पण नए विचारों का ये है युवा भारती ये है युवा भारती ये है।
नमस्कार। आकाशवाणी की राष्ट्रीय युवा पत्रिका युवा भारती में आपका स्वागत है।
मैं हूँ नवोदिता मिश्रा।
और मैं मनोज माईणकर। देश की प्रगति के साथ युवा जगत में हो रही हलचल का गहरा रिश्ता होता है और खेल जगत इसी समीकरण का एक मजबूत इंडिकेटर भी है।
हाल ही में रायबरेली के प्रमुख हॉकी स्टेडियम को युवा मेधावी हॉकी खिलाड़ी रानी रामपाल का नाम दिया गया। ऐसा सम्मान पाने वाली रानी देश की पहली महिला हैं। है ना प्रेरणा की बात?
वैसे देश की युवा महिलाएं खेलों के साथ साथ अन्य कई क्षेत्रों में अपनी विशिष्ट उपलब्धियों के परचम लहरा रही हैं।
मेरे प्यारे देशवासियो, आज भारत का जो सामर्थ्य नए सिरे से निखर कर सामने आ रहा है, उसमें बहुत बड़ी भूमिका हमारी नारी शक्ति की है। हाल फिलहाल ऐसे कितने ही उदाहरण हमारे सामने आए हैं। आपने सोशल मीडिया पर एशिया की पहली महिला लोको पायलट सुरेखा यादव जी को जरूर देखा होगा। सुरेखा जी एक और कीर्तिमान बनाते हुए वंदे भारत एक्सप्रेस की भी पहली महिला लोको पायलट बन गई हैं। इसी महीने प्रोड्यूसर गुनीत मोंगा और डायरेक्टर कार्तिकी गोंजाल्विस उनकी डॉक्यूमेंट्री एलिफेंट व्हिस्परर्स ने ऑस्कर जीतकर देश का नाम रोशन किया है। देश के लिए एक और उपलब्धि भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर की साइंटिस्ट बहन ज्योतिर्मयी मोहंती जी ने भी हासिल की है। ज्योतिर्मयी जी को केमिस्ट्री और केमिकल इंजीनियरिंग की फील्ड में आईयूपीएसी का विशेष अवार्ड मिला है। इस वर्ष की शुरुआत में ही भारत की अंडर 19 महिला क्रिकेट टीम ने टी20 वर्ल्ड कप जीतकर नया इतिहास रचा। साथियो, कुछ दिनों पहले मेरी मुलाकात उन जांबाज बेटियों से भी हुई जो तुर्की में विनाशकारी भूकंप के बाद वहां के लोगों की मदद के लिए गई थी। ये सभी एनडीआरएफ के दस्ते में शामिल थी। उनके साहस और कुशलता की पूरी दुनिया में तारीफ हो रही है।
आज देश की बेटियाँ हमारी तीनों सेनाओं में अपने शौर्य का झंडा बुलंद कर रही है। Group captain Shaliza Dhami combat unit में कमांड अपॉइंटमेंट पाने वाली पहली महिला वायुसेना अधिकारी बनी है। इसी तरह भारतीय सेना की जांबाज कैप्टन शिवा चौहान सियाचिन में तैनात होने वाली पहली महिला अधिकारी बनी है। नारी शक्ति की ये ऊर्जा ही विकसित भारत की प्राणवायु है।
खेल जगत का जिक्र हमने शुरुआत में किया था। इन दिनों हुए अंतर्राष्ट्रीय बॉक्सिंग, शूटिंग और वेटलिफ्टिंग मुकाबलों में भारत की कन्याओं के उत्कृष्ट प्रदर्शन ने भी पत्रिका का ध्यान अपनी ओर खींचा। निकहत, लवलीना, सिफत कौर, मनु और ज्योत्सना तो संघर्ष, लगन और मेहनत के जज्बे की कुछ प्रमुख मिसालें बन गई हैं, यानी देश के सभी युवाओं के लिए और प्रेरणा।
माना कि मार्च का महीना है, डब्ल्यूपीएल भी प्रेरणा का एक जरिया है, लेकिन उधर बैडमिंटन में सात्विक और चिराग की जोड़ी ने भी तो देश का नाम रोशन किया है। अगर इन सभी यंग अचीवर्स की लिस्ट बनाई जाए तो हमें एक भारत श्रेष्ठ भारत का सार तो यूँ ही मिल जाता है।
लेकिन एक भारत श्रेष्ठ भारत की असल नींव रखी गई हमारे स्वाधीनता संग्राम के दौरान दशकों सदियों पहले। इस लंबे बहुआयामी संघर्ष में देश के युवाओं, क्रांतिकारियों का भी सक्रिय योगदान रहा। इनमें से कईयों को कच्ची उम्र में ही सर्वोच्च बलिदान देना पड़ा।
सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है। सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है। देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है।
क्या ही संयोग है, पिछले सप्ताह शहीदी दिवस 2023 के अवसर पर याद आया कि 1931 के उस अभागे दिन शहीद भगत सिंह मात्र 23 बरस के थे। अमर बलिदानी भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु ने आने वाली पीढ़ियों को न जाने कितने ही क्षेत्रों में संघर्ष के लिए प्रेरित किया होगा, राष्ट्र निर्माण की राह पर।
और ये कुर्बानी व्यर्थ नहीं गई। आज हम देखते हैं कि देश के युवा विविध क्षेत्रों में उत्कृष्ट कार्य करने को आतुर हैं, चाहे टेक्नोलॉजी हो, विज्ञान हो, कृषि हो, एनवायरनमेंट हो या पोषण जैसा सामान्य किंतु अति कठिन विषय हो। उनकी बातों से तो लगता है कि आज का युवा कई मायनों में पुरानी पीढ़ियों की तुलना में ज्यादा फोकस्ड और समझदार हो चला है।
ऐसा इंटरनेट के सकारात्मक इस्तेमाल से भी हो सकता है।
फिलहाल पिछले सप्ताह हुसैनीवाला फिरोजपुर में शहीद भगत सिंह युवा पुरस्कार से सम्मानित यंग विभूतियों का अभिनंदन करते हुए आइए मिलकर सुनते हैं राष्ट्रीय युवा पत्रिका युवा भारती।
एक वो जमाना था जब करियर की राह में खेलकूद को कोई महत्वपूर्ण दर्जा हासिल नहीं था। यही कहा जाता था कि पहले पढ़ाई और परीक्षाएँ खत्म होते ही मन मर्जी भरी खेलकूद।
लेकिन परिवर्तन प्रकृति का ही नियम है। आज खेलकूद की दुनिया अपने आप में करियर बनाने का एक अहम माध्यम बन गया है, वो भी साइंस की तरह मल्टी डिसिप्लिनरी। और हमारे देश में तो आज इस दिशा में संस्थागत सपोर्ट भी है।
ऐसी ही एक उत्कृष्ट राष्ट्रीय संस्था है ग्वालियर में Lakshmibai National Institute of Physical Education.
तो चलते हैं सीधे ग्वालियर। उन्नीस सौ सत्तावन से अब तक की यात्रा देखते हैं क्या रंग लाई है। सन सत्तावन का वैसे भी युवा बलिदानी रानी लक्ष्मीबाई के साथ एक अहम रिश्ता है।
आप हैं वहीं के HOD sports training and management Yajuvendra Singh Rajput.
Lakshmibai राष्ट्रीय शारीरिक शिक्षा संस्थान जो कि उन्नीस सौ सत्तावन में बना, शारीरिक शिक्षा शिक्षक बनाने के लिए इस संस्थान की अहम भूमिका है, जो अपने आप में एकमात्र संस्थान है, ना कि देश में परंतु एशिया में भी, जो इस तरीके के कोर्सेज जो है संचालित करता है। फिजिकल एजुकेशन शारीरिक शिक्षा से संबंधित सभी कोर्स आयोजित करता है, जैसे bachelor degree, masters degree, PhD, yoga से संबंधित सारे कोर्स, कोचिंग कोर्स, मैनेजमेंट, जिसमें बच्चों को शारीरिक शिक्षा में शिक्षक बनने के लिए अथवा और भी ऊपर जो पद होते हैं उसके लिए तैयार किया जाता है, जैसे स्पोर्ट्स डायरेक्टर के लिए जो है खेल अधिकारियों के लिए विभिन्न खेलों में कोचिंग कोर्स आयोजित किए जाते हैं, जिसमें अभी 12 खेलों में ये कोर्सेज आयोजित कर रहे हैं, जिसमें स्विमिंग, एथलेटिक्स, जो भी ओलंपिक स्पोर्ट्स हैं, ओलंपिक खेल हैं, उससे संबंधित सारे कोचिंग कोर्सेज आयोजित किए जाते हैं। बैचलर और मास्टर डिग्री करने के बाद जो है यहाँ पर पीएचडी कोर्सेज जो रेगुलर कोर्स है उसमें भी बच्चों को एडमिशन दिए जाते हैं, जो कि विभिन्न स्पेशलाइजेशन में अपनी विशेषज्ञता के अनुसार वे करते हैं, जैसे फिजियोलॉजी में, एक्सरसाइज फिजियोलॉजी में, स्पोर्ट्स बायोमैकेनिक्स में, स्पोर्ट्स साइकोलॉजी में, योगा में और मल्टी डिसिप्लिनरी पीएचडी भी की जाती है।
आजकल खेलों में स्पोर्ट्स बायोमैकेनिक्स, फिजियोलॉजी और साइकोलॉजी की अहम भूमिका है और इस संस्थान में इन तीनों के लैब जो कि नवीनतम उपकरणों के साथ उपलब्ध है, जिसमें स्पोर्ट्स बायोमैकेनिक्स एक महत्वपूर्ण एक ऐसा विषय है जो कि खेल में परफॉर्मेंस बढ़ाने के लिए, खेलों में अपना सर्वोच्च प्रदर्शन के लिए भागीदारी करता है। जैसे कि आप सारे जो भी मूवमेंट करते हैं उसको एनालाइज करना, उनके बारे में बच्चों को बताना कि वो कहाँ गलतियाँ कर रहे हैं, पिक्चराइजेशन करना उसका, उसके माध्यम से उनकी तकनीक में सुधार लाना, ये सारी चीज़ें स्पोर्ट्स बायोमैकेनिक्स में की जाती है। इसके साथ साथ जो खेलों में चोटें लगती हैं, इंजरीज होती हैं, उसको भी अवॉइड करने के लिए, उसको भी ताकि ना हो ज़्यादा इंजरी, आपके मूवमेंट अच्छे हों, उसके लिए स्पोर्ट्स बायोमैकेनिक्स की अहम भूमिका है। उसी तरह एक्सरसाइज फिजियोलॉजी भी एक महत्वपूर्ण सब्जेक्ट है, जिसमें आपके शरीर से संबंध से जितने भी आपके सिस्टम्स काम करते हैं, किस खेल में कितनी आवश्यकता होती है, कितनी हार्ट रेट होनी चाहिए, कितनी पल्स रेट होनी चाहिए, किस तरीके से ट्रेंड किया जाता है, उसके भी सारे उपकरण हैं जिसके टेस्टिंग के माध्यम से एक अच्छा खेल प्रतिभागी निकालना इस संस्थान के लिए अति महत्वपूर्ण है। उसके साथ साथ जो एक महत्वपूर्ण विषय है जो खेलों में आजकल देखा जाता है कि जो सर्वोच्च लेवल पे जैसे ओलंपिक हो गया, एशियन गेम्स हो गया या कॉमनवेल्थ गेम्स हो गया, इस पे खिलाड़ी बहुत अच्छे प्रशिक्षण के बाद भी जो है परफॉर्म नहीं कर पाता। एक स्पोर्ट्स साइकोलॉजी विषय है जिसके माध्यम से जो है एक दृढ़ बनाना अपने खिलाड़ी को, और वो उस प्रेशर को जो कि सर्वोच्च लेवल पे होता है, उसको प्रेशर को झेलने के लिए, उसे सक्षम बनाने के लिए भी भूमिका स्पोर्ट्स साइकोलॉजी की होती है। स्पोर्ट्स साइकोलॉजी में जितने भी टेस्टिंग से संबंधित है ताकि जो खिलाड़ी है एक अच्छी तरीके से परफॉर्म कर सके, उसके लिए भी यहाँ पर विभिन्न कोर्सेज संचालित किए जाते हैं, जैसे एमएससी स्पोर्ट्स बायोमैकेनिक्स यहाँ पर चल रहा है, एमएससी एक्सरसाइज फिजियोलॉजी चल रहा है और एमए साइकोलॉजी चल रहा है। आजकल खेलों में मात्र प्रशिक्षण ही देना काफ़ी नहीं है, प्रशिक्षण के साथ साथ इन स्पोर्ट्स साइंस का जो ये तीन विषय मैंने आपको बताया उसकी अहम भूमिका है, क्योंकि खिलाड़ी को प्रशिक्षण के साथ साथ जो उसके शरीर के बारे में और जो है साइकोलॉजी बहुत ज़रूरी है, जिससे कि वो उस लेवल के प्रेशर को झेल पाए और उस लेवल के प्रेशर में परफॉर्म कर सके और राष्ट्र के लिए मेडल जीते विभिन्न सर्वोच्च प्रतियोगिताओं में। इसके बाद जब यहाँ से कोई भी बच्चा बैचलर डिग्री पास करता है उसके लिए जो है स्कूलों में उसको अवसर प्रदान किए जाते हैं शारीरिक शिक्षक के रूप में। अगर वो मास्टर डिग्री करके निकलता है तो स्पोर्ट्स डायरेक्टर बनता है, स्पोर्ट्स ऑफिसर बनता है। और कई बच्चे जो है यहाँ से पास होने के बाद आर्मी, नेवी और एयरफोर्स में भी उन्होंने अपनी सहभागिता दी है और उन्होंने अपना मतलब जॉब पाया है वहाँ पर। जो आजकल फिटनेस इंडस्ट्री देश में ऊपर आ रही है, तो जिम में हो गया या फिर वेलनेस और फिटनेस सेंटर हो गया है, कई बच्चे हमारे यहाँ से योग का कोर्स करने के बाद पीजीडीएससी जो योग में कोर्सेज होते हैं वो पीजीडीएससी है, post graduate diploma in yogic sciences है, अल्टरनेट थेरेपीज़ हैं, फिर आपका एमए योगा होता है। योग का कोर्स करने के बाद उन्होंने अपने सेंटर भी प्रारंभ किए हैं जिसके माध्यम से वो योगा की ट्रेनिंग दे रहे हैं और फिटनेस और वेलनेस इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं, जिम में काम कर रहे हैं, अपना सेंटर उन्होंने खोला है। इसी तरीके से कोचिंग और मैनेजमेंट डिपार्टमेंट भी यहाँ पर है, जिसमें कोचिंग के कोर्स कोच निकाले जाते हैं, कोच बनाए जाते हैं। उसके बाद मैनेजमेंट का कोर्स है जो कि दो वर्ष का कोर्स है और इसके बाद मैनेजमेंट इंडस्ट्री में जैसे इवेंट मैनेजमेंट, अभी हाल ही में खेलो इंडिया यूथ गेम्स संपन्न हुए मध्य प्रदेश में, जिसमें हमारे करीब करीब डेढ़ सौ बच्चों ने जो है सहभागिता की। इवेंट किस तरीके से किए जाते हैं, कैसे उसको सही तरीके से आयोजित करना है, उन्होंने सीखा भी और बहुत अच्छे तरीके से अपनी भूमिका निभाई है।
एलएनआईपीई में ही प्रशिक्षण ले रही महिमा चौधरी और स्वाति कुमारी की दास्तान भी अनोखी ही कही जा सकती है।
सर, मेरा नाम महिमा चौधरी है और मैं अभी एलएनआईपी में मास्टर्स डिग्री कर रही हूँ, फोर्थ सेमेस्टर में हूँ। मेरा अभी दूसरा साल यहाँ चल रहा है और मास्टर्स में मैंने एडमिशन इसकी पूरी प्रोसेस के थ्रू लिया था। फिजिकल एजुकेशन में जो भी छात्र छात्राएँ होती हैं, शुरू से ही उनका एक सपना होता है कि एलएनआईपी में पढ़ने का। मेरा भी वही सपना था जो कि मास्टर्स में जाके साकार हुआ। और इंस्टीट्यूट में पढ़ने वाला बच्चा सिर्फ खेलों में ही नहीं बल्कि हर एक्टिविटी में अपने आप को आगे बढ़ चढ़ कर देखता है, क्योंकि यहाँ पढ़ाने वाले जो टीचर्स हैं, असिस्टेंट प्रोफेसर जो हैं, कोच जो हैं हमारे, वो बच्चे का एक ओवरऑल डेवलपमेंट करते हैं। और यहाँ जब मैंने एडमिशन लिया तो जिस हिसाब से मैंने इस इंस्टीट्यूट के बारे में सुना था उससे भी बढ़ चढ़ कर मैंने चीज़ें यहाँ देखी हैं, क्योंकि हर एक फील्ड यहाँ आए दिन नई एक्टिविटी होती रहती है, स्पोर्ट्स की ही नहीं कल्चरल एक्टिविटी हो गई तो उसमें मुझे बोलने का अवसर आगे मिलता है, खेलने का अवसर मिलता है। जैसे यहाँ मैं वेट लिफ्टिंग के थ्रू आई हूँ तो मैं वॉलीबॉल में मैंने पार्टिसिपेशन किया, तो धीरे धीरे टीम गेम में भी हमें सीखने को मिलता है कि कैसे इंडिविजुअल स्पर्धाएं नहीं, टीम गेम में भी हम बहुत कुछ चीज़ें सीखते हैं कि कैसे हम एकजुट रह के और जीत हासिल कर सकते हैं। सर, मैं राजस्थान के एक छोटे से गांव झुंझुनू से हूँ, तो वहाँ रहते हुए मेरे कोच जो हैं उनके द्वारा मुझे पता लगा कि ऐसे एक संस्थान है जहाँ फिजिकल एजुकेशन पढ़ाया जाता है और साथ साथ में हम अपने गेम को भी आगे बढ़ा सकते हैं। मेरे भी परिवार का यही सपना था कि मैं यूपीएससी में जाऊँ और आगे जाके अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू करूँ, क्योंकि मेरा रुझान खेल के प्रति ज़्यादा था। मैं आसपास में जब गली में अपने मोहल्ले में बच्चों को खेलते हुए, लड़कों को स्पेशली खेलते हुए देखती थी, तो राजस्थान एक ऐसा स्टेट माना जाता है जहाँ सब मूवीज़ या उसमें दिखाया जाता है कि लड़कियों को आगे नहीं बढ़ाते हैं, पर सच्चाई जो है हमारी दृष्टि, हम इसको अलग देख पा रहे हैं। अब मेरा सपना है कि मैं आगे जाके एक स्पोर्ट्स ऑफिसर बनूं, जो कि मुझे लगता है इस इंस्टीट्यूट से निकलने के बाद मैं 101% अपने आप में कॉन्फिडेंट हूँ कि मैं ज़रूर बनूंगी।
स्वाति कुमारी, मैं झारखंड से हूँ। यहाँ पे एक प्रबंधन के डिपार्टमेंट में हूँ। मैं यहाँ पे स्पोर्ट्स मैनेजमेंट कोर्स कर रही हूँ, master of arts in sports management. मेरा पहले से इंटरेस्ट खेलने पे था, लेकिन मेरा ज़्यादा इंटरेस्ट प्रबंधन में था, मतलब मैनेज करने में था, तो इसलिए मैंने पढ़ा, देखा। तो बहुत सारे कॉलेजेस में होता है स्पोर्ट्स मैनेजमेंट, बट ये जो एल एन आई पी है उसका नाम बहुत पहले से है। इसमें हमें बताया जाता है कि जैसे कोई भी इवेंट्स हो रहा है, जैसे यहाँ पे खेलो इंडिया हुआ, तो हमें उसमें एक्रेट बनाना था उनका कि उस चीज़ को लेके वो एक्सेस जोन पे जा सकते हैं। तो वहाँ पे मैं एक्रेट वेन्यू है जो कॉलेज के द्वारा ही हमें अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड की गई थी। और हमें यहाँ पे बताया जाता है कि जब कोई भी इवेंट कंडक्ट होता है तो हम उसमें कैसे मैनेज करेंगे चीज़ों को, कैसे किसी भी इवेंट को सक्सेसफुल बनाते हैं, वो हमें यहाँ सिखाया जाता है। जैसे मैं आई थी यहाँ पे तो मेरा थोड़ा नेचर इंट्रोवर्ट था, बट यहाँ आके मैंने बहुत कुछ सीखा है। जैसे यहाँ पे हमें प्रेजेंटेशन दिया जाता है, बताया जाता है कि आप लोगों के सामने कैसे प्रेजेंट करोगे। एक लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस बढ़ा है मेरा यहाँ पे आके।
खेलें खिलाएं, देश को आगे बढ़ाएं। स्वरांश सौजन्य, सोहन सिंह, आकाशवाणी ग्वालियर।
आज उल्लेख हुआ युवाओं के साइंस और एग्रीकल्चर के प्रति बढ़ते हुए रुझान को लेकर। इधर National Institute of Science Communication and Policy Research NIScPR ने गुरुग्राम यूनिवर्सिटी परिसर में पिछले दिनों भव्य science conclave and agrotech expo आयोजित किया।
देश के युवाओं के ही बेनिफिट के लिए चले मिलाते हैं निस्पर के senior principal scientist doctor Yogesh Suman से।
हमारे यंग फ्रेंड से जरूर कहना चाहेंगे, जय विज्ञान, जय किसान।
इस प्रोग्राम के थ्रू हमारा जो उद्देश्य था वो ये था कि किसान और जो हमारी यंगर जनरेशन है, युवा पीढ़ी, उसमें साइंस के प्रति जागरूकता पैदा करना, साइंस उनको कैसे हेल्प कर सकती है और साइंस के थ्रू रोजगार के अवसर या व्यापार के नए बिजनेस के अवसर हम कैसे पैदा कर सकते हैं, ये हमारा मेन टारगेट था, उद्देश्य। और इसमें लगभग हमने एक हजार लोगों को आमंत्रित किया था, जिसमें बच्चे थे, स्कूल के बच्चे थे, कॉलेज के बच्चे थे और नजदीक के किसान थे, एक्सपर्ट्स थे, साइंटिस्ट थे और जो कुछ हमने बच्चों के आकर्षण के लिए जो प्रोग्राम बनाए थे वो भी एक्सपर्ट्स थे। उसमें मैं अगर कहूँ आपसे, हमने एक कठपुतली शो का आयोजन भी किया अच्छा। जिसके माध्यम से हमने जो है साइंस की स्टोरीज बच्चों को बताई और उसको खासतौर पर स्कूली बच्चों को वो बहुत अच्छी लगी। हमने एक एक्सपर्ट्स को बुलाया था अपने और जिन्होंने सौरमंडल की सैर जो है उन्होंने अपना एक परफॉर्मेंस दिया था, जिसके थ्रू उन्होंने जिस बच्चों को यूनिवर्स के बारे में विस्तृत जानकारी दी और बहुत ही रोचक अंदाज में दी कहानी के तौर पे। तो बच्चों को एक तरह से उन्होंने महसूस कराया, एक यात्रा पर जैसे ले जाना होता है वो उन्होंने पूरा महसूस कराया बच्चों को। और उन्होंने एक आलू की कहानी भी, एक आलू की हिस्ट्री जो हम खाते हैं इतना पॉपुलर है, उसकी हिस्ट्री भी बहुत ही रोचक अंदाज में उन्होंने बच्चों के सामने रखी। आलू की हिस्ट्री, उसकी खासियत, कैसे उगता है, कहाँ उगता है, सबसे पहले कहाँ देखा गया, इस तरह से उन्होंने दिखाया। फिर हमने बच्चों के लिए एक साइंस टून शो भी आयोजित किया था, जिसमें हमने कार्टूनों के माध्यम से साइंस के कुछ प्रिंसिपल जो हमारे एक्सपर्ट थे उन्होंने रखे थे। और उसके बाद हमने एक साइंस मेंटलिज्म शो भी था, जिसमें जो खास तौर पे बच्चे देखते हैं मैजिशियंस की ट्रिक्स जो होती हैं, तो उसके पीछे क्या साइंटिफिक लॉजिक होता है। और इसके अलावा भी हमने बच्चों को जो है, जो हमारे आठ हमने सी एस I R labs को आमंत्रित किया था, जिनमें मैं नाम भी लेना चाहूंगा उन लैब्स की जो देश के विभिन्न भागों से आई थी, और इनके नाम है C S I R I H B T Palampur जो हिमाचल से थी, C S I R AMPRI Bhopal से मध्य प्रदेश, और C S I R Indian Institute of Petroleum I I P Dehradun, C I C S I R CMAP Lucknow से थी, C S I R C S M C R I Bhavnagar Gujarat से थी, C S I R N B R I जो थी हमारी लखनऊ से थी, और C S I R NIST Trivandrum से भी थी। तो आप देखेंगे देश के विभिन्न भाग से, दक्षिण से लेकर पश्चिम तक हमने कवर करने की कोशिश की थी। सबसे बड़ी बात यह थी कि इन लैब्स को हमने इनकी टेक्नोलॉजी को यहाँ डिस्प्ले करने के लिए, बच्चों के मतलब जानकारी के लिए और किसानों की जानकारी के लिए हमने यहाँ बुलाया था। मॉडल्स के अलावा जो प्रोटोटाइप होते हैं, जो टेक्नोलॉजी कैसे काम करती है, जैसे मान लीजिए उन्होंने गुड़भट्टी बनाई है हमारी देहरादून लैब ने, तो वो एक मिनी गुड़भट्टी भी लेके आए थे जो उन्होंने लैब में बनाई है, और वो कैसे चलती है उन्होंने यहाँ लोगों को दिखाया भी था। और पालमपुर की लैब हमारे जो है वो डिफरेंट प्रोडक्ट्स लाई थी अपने, जो सुगंधित फसलें जो होती हैं उनको यूज करके, जिनका कि मार्केट में बहुत कमर्शियल पोटेंशियल है, बहुत व्यापारिक फायदा होता है, वो भी दिखाया था। तो ये दिखाने का टारगेट हमारा यही था कि किसान सिर्फ यही नहीं कि आप पारंपरिक फसलें या एक जैसे हमारे दिमाग में इमेज है कि गेहूं, ज्वार, बाजरा आप उगा रहे हैं और फसलें आप ले रहे हैं, इसके अलावा आप सुगंधित फसलें या कहिए कैश क्रॉप्स में जाके अपनी पर हेक्टेयर जो आमदनी है उसको किसान बढ़ा सकता है। और सीएसआईआर ने ऐसा अचीव भी किया है। एरोमा मिशन के नाम से सीएसआईआर का एक प्रोग्राम था जो बहुत सक्सेसफुल हुआ, देश के विभिन्न भागों में इंप्लीमेंट भी हुआ है और किसानों की आय उसमें बहुत बड़ी है। तो इस एरोमा मिशन में जिन लैब्स ने मेन खासतौर पे भाग लिया था, जैसे आईएचबीटी पालमपुर जो हमारी हिमाचल की लैब है, और सीमेप लखनऊ और एनबीआरआई लखनऊ, हमने उनको आमंत्रित किया था और वो आए भी थे। तो हमने किसानों को और खासतौर पे बच्चों को, देखिए जैसे आजकल जी बच्चे खासतौर पे पढ़ रहा हूँ और नौकरी करूँगा, ये जो मेंटेलिटी कॉमन जो होती है, हमने इसको दूर करने की कोशिश की कि ज़रूरी नहीं है कि आप जो है पढ़ाई कर रहे हैं तो नौकरी के लिए कीजिए। जो बिज़नेस अपॉर्चुनिटीज़ हैं इसमें, खासतौर पे चूँकि हमने रूरल बैकग्राउंड से बच्चे ज़्यादा बुलाए थे ग्रामीण क्षेत्र से, और हमारा ये था भी ग्रामीण उसके लिए, तो हमने दिखाया कि किस तरह की फ़सलों को उगा के वो एक एग्री बिज़नेस, जैसे आप उसको फार्मर्स ना कह के एग्री बिज़नेस कह सकते हैं, एग्री एंटरप्रेन्योरशिप कह सकते हैं। तो वो हमने सब बताया कि क्या क्या अपॉर्चुनिटीज है, सुगंधित फ़सलों के बारे में बताया हमने, कमर्शलाइज क्रॉप्स के, कैश क्रॉप्स के बारे में बताया। तो ये मेरा हमारा मेन टारगेट था और ये हम इसमें काफ़ी हद तक कामयाब भी हुए।
डॉक्टर सुमन, आपकी बातें सुनकर अभी तक यूँ लगा कि इसके स्पेक्ट्रम में, पूरे फ़ंक्शन के स्पेक्ट्रम में एक तरफ़ वैज्ञानिक सोच को बढ़ावा देना तो है ही, लेकिन जैसे जैसे हमारे बच्चे बड़े होते हैं और फिर नौकरी रोज़गार का मसला तो रहता ही है, तो उसको भी आपने शायद टैकल किया। इसमें जो बच्चे युवा आए थे वो किस आप एज स्पेक्ट्रम देखें तो क्या उम्र रही होगी उन बच्चों युवाओं की?
हाँ, इसमें आप समझ लीजिए कि छठी या सातवीं क्लास से लेकर अंडर ग्रेजुएट लेवल तक के बच्चे थे। अब चूँकि ये हमने गुरुग्राम यूनिवर्सिटी के सहयोग से किया था और उनका काफी सपोर्ट था हमें, तो वहाँ के बच्चे जो अंडर ग्रेजुएट कह लीजिए आप, वो तो थे ही साइंस के जो विद्यार्थी थे, और जो हमने स्कूलों से बुलाए थे, जो गुरुग्राम यूनिवर्सिटी ने इन्वाइट किए थे आसपास के स्कूलों के बच्चे, तो सातवीं से लेके दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं तक पूरे, मतलब एक बड़ा वाइड स्पेक्ट्रम था इसका।
चलते चलते बस आप, चूँकि आप खुद थे वहाँ पर, तो उन बच्चों के चेहरे पर जो भाव था, जो एक्सप्रेशन था, उसका वर्णन आप कैसे कर, आपने तो अपनी आँखों से देखा है।
हाँ, वो बड़े खुश थे, मतलब जिसे कह सकते हैं कि विस्मयचकित, आप ये कहते हैं विस्मय बोध भी था, एक आश्चर्यचकित भी थे, क्योंकि वैज्ञानिक शब्द भी अपने में बड़ा भारी भरकम है। तो और खासतौर पे गाँव के बच्चों को गाँव के वैज्ञानिकों से मिलवा रहे हैं तो वो वैसे ही इम्प्रेस या खुश हो जाता है। तो ये भाव उनके चेहरे पर था और वो बड़े खुश थे। और हमने वन टू वन इंटरेक्शन भी किया बच्चों से, तो उसमें जैसे मैंने भी खुद किया तो वो बच्चे खुद बोल रहे थे कि भाई, मैंने पूछा आप क्या बनना चाहते हो, तो एक बच्चे ने बोला मैं आईपीएस बनना चाहता हूँ, लड़की ने, तो सुन के बड़ा अच्छा लगा, छठी सातवीं की बच्ची थी। एक ने वो बोला कि मैं बिज़नेस करना चाहता हूँ और मैं खास तौर पे ऐसे कैश क्रॉप्स लेना चाहता हूँ। कहता मैं खेती तो करना चाहता हूँ क्योंकि हमारे घर में खेती हो रही है, लेकिन मैं दूसरे एंगल से करना चाहता हूँ और कैसे करूँगा ये मुझे यहाँ आके पता लग रहा है। तो ये हमें काफी मतलब हमें लगा कि फ्रूटफुल हो गया है ये। और फिर हम हमारी जो सीएसआर की लैब्स हैं, ये ब्रोशर हमने एक हजार बच्चों को बांट दिए वहाँ पे, और उसमें सारी जानकारी है भी, तो वो चाहे तो हमें अप्रोच भी कर सकते हैं। तो कुल मिला के हम कामयाब रहे अपना उद्देश्य हासिल करने में।
थैंक यू डॉक्टर साहब।
थैंक यू, धन्यवाद बहुत बहुत।
इधर नई दिल्ली के पूसा परिसर में इन्हीं दिनों अंतर्राष्ट्रीय Global Millets Conference में युवाओं के लिहाज से बहुत कुछ सीखने को मिला, और वही बात करियर या समझदारी।
इसी सिलसिले में कुछ सुर कुछ स्वर जीएमसी 2023 से सिर्फ और सिर्फ युवाओं की खातिर।
नमस्कार, मैं doctor Ravi Kumar ICAR Indian Institute of Millet Research Hyderabad से हूँ। आज इस Global Millets Conference में हमने ये स्टॉल यहाँ लगाया है, जिसमें बहुत सारे बच्चे, युवक और अलग अलग तरह के स्टाफ आ रहे हैं। हमारे इस स्टॉल में आज हम मिलेट वैल्यू एडिशन के ऊपर बहुत ज़्यादा जानकारी दे रहे हैं। क्या टेक्नोलॉजीज है जो ICAR Indian Institute of Millet Research जो हैदराबाद में हम वहाँ पे बहुत सारे टेक्नोलॉजीज किया है, जैसे कि सात टेक्नोलॉजीज उसका उसके बारे में बता रहे हैं सभी को। और ये जो प्रेक्षक आ रहे हैं हमारे पास वो सभी उत्सुक है सुनने में और उनको ये जानकारी देने से आगे पीढ़ी ये मिलेट्स के तरफ आकर्षित हो।
Geshna Vash from Bal Bharati public school Rohini Delhi. यहाँ पर आकर हमें मिलेट्स के बारे में बहुत पता चला, लाइक रागी, कुटुकी, इनसे क्या क्या बनता है। जैसे ये जंक फूड है लाइक मैगी एंड टेढ़े मेढ़े, इसमें अगर आप फाइबर इन्वॉल्व करें और इसमें मिलेट्स जब डालें तो आपकी लाइक हेल्थ के लिए बहुत अच्छा हो गया and then it will provide you many with nutrition.
मेरा नाम अनीता देसल है, मैं बाल भारती पब्लिक स्कूल रोहिणी में सोशल साइंस पढ़ाती हूँ। और यहाँ पर आने का सबसे बड़ा पर्पस यही था कि गवर्नमेंट की तरफ से इतना बड़ा इनिशिएटिव लिया गया है कि हमारे खुद के जो मिलेट्स हैं, इंडिया में ग्रो होने वाले मिलेट्स को प्रमोट करें। अभी तक तो हम बाहर के ही खाने खाते जा रहे हैं, उन्हीं को प्रमोट करते जा रहे हैं, बट बच्चों को ये पता लगा कि ग्लोबल लेवल पे एक ऐसी कोई कॉन्फ्रेंस हो रही है, दे वर वेरी एक्साइटेड, क्योंकि यहाँ बहुत अच्छा डिस्प्ले किया गया है, तरह तरह की चीजें हैं, मतलब हैरानी होती है देखकर कि हम चाय भी बना सकते हैं मिलेट से, तो ये बहुत ही मेरे को बहुत अमेजिंग बात लगी और बहुत अच्छा लगा।
ये भी क्या संयोग है कि इसी माह हमारे शूरवीर सैनिकों के दैनिक पोषण में मिलेट्स एक अहम हिस्सा बन गए हैं। और क्यों न हो, न्यूट्रिशन सर्वोपरि है। हमारे युवा श्रोता चाहे माने ना माने।
अब बहुत हो गया स्पोर्ट्स, साइंस, न्यूट्रिशन का जिक्र। ऐसे कितने ही देश के युवा होंगे जिन्होंने यहाँ की कला संस्कृति को सर्वोपरि माना है, जुनू कह लो या करियर की दृष्टि से।
सही कहा तुमने। संगीत नाटक अकादमी ने पिछले दिनों उस्ताद बिस्मिल्लाह खां राष्ट्रीय युवा पुरस्कार भी तो प्रदान किए हैं। पूरी लिस्ट पर नजर डालोगी तो वही फीलिंग आएगी, यानी एक भारत श्रेष्ठ भारत की।
युवा भारती के अगले अंक में डेफिनेटली हम इनमें से एक दो कलाकारों से देश को रूबरू करवाएँगे। डन।
अच्छा, वो सब तो बाद की बातें। फिलहाल एनवायरनमेंट कॉन्शियस होते हुए World Sparrow Day का जिक्र हो जाए।
बिल्कुल, मैं यही कहने जा रही थी। युवा तो क्या, आज देश के बच्चे तक लुप्त होती जा रही कॉमन गौरैया को वापस बुलाने में जी जान से जुटे हुए हैं।
समय और अंतरिक्ष जरूर फिजिक्स की दुनिया के विषय हैं, लेकिन युवा मन की असीम उड़ान की खातिर देश के गगनयान अभियान का उल्लेख तो किया ही जा सकता है।
सबसे बड़ी बात, इन दिनों बात चल रही है फीमेल ह्यूमनॉइड व्योममित्र को अंतरिक्ष में इसी वर्ष भेजने की। इस अभियान को युवा भारती की हार्दिक शुभकामनाएं।
चलते चलते खास खबर, पिछले दिनों IIT धारवाड़ के नए Campus का विधिवत उद्घाटन किया गया। कर्नाटका के युवाओं के लिए, बल्कि देश के युवाओं के लिए करियर के लिहाज से ये एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है।
ये Campus धारवाड़ की पहचान को और मजबूत करने का काम करेगा। एक इंस्टीट्यूट के रूप में यहाँ की हाई टेक फैसिलिटीज IIT धारवाड़ को वर्ल्ड के बेस्ट इंस्टीट्यूट के बराबर पहुंचने की प्रेरणा देंगे। जितने ज्यादा उत्तम इंस्टीट्यूट होंगे, उतने ज्यादा लोगों तक अच्छी शिक्षा की पहुंच होगी।
इसके साथ ही संपन्न होता है युवा भारती का ये अंक। नवोदिता मिश्रा
और मनोज माईणकर को अनुमति दीजिए। नमस्कार।
नमस्कार।
युवाओं के सरोकारों का दर्पण, नए विचारों का दर्पण, नए विचारों का। ये है युवा भारती, ये है युवा भारती, ये है युवा भारती।